नमस्कार and welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नॉर्थ कोरिया के बारे में। नॉर्थ कोरिया ने रिसेंटली अपने देश में हंसना रोना सब कुछ कर दिया है बैन 11 दिनों के लिए। इसके बारे में आपने सुना होगा, इस पर बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं कि North Korea has banned laughing, drinking, shopping और इवन कल को अगर मान लीजिए किसी का कोई लव्ड वन मर जाता है, कोई पेरेंट, कोई रिश्तेदार मर जाता है, तो उनके मरने पर जोर जोर से रोने पर भी लगा दी है यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन पूरे नॉर्थ कोरिया में। कहा यह गया है नॉर्थ कोरिया के नागरिकों को कि आपको यूनिटी दिखानी है, क्योंकि पूरा देश आज के समय ऑब्जर्व कर रहा है 10 year death anniversary of North Korea's second leader. आपको पता होगा कि नॉर्थ कोरिया में अब तक सिर्फ 3 लोग बने हैं सुप्रीम लीडर। पहले तो नॉर्थ कोरिया के सबसे पहले लीडर जिन्होंने नॉर्थ कोरिया को बनाया था अपने आप में, इनका नाम था किम इल संग। इनको टाइटल दिया गया है the founder of North Korea और इनको कहा जाता है ग्रेट लीडर और eternal president of North Korea. उसके बाद आए इनके बेटे Kim Jong-il, इनको कहा जाता है डियर लीडर। ये भी सुप्रीम लीडर थे नॉर्थ कोरिया के। इनके मरने के बाद जब ये 2011 में मर गए, फिर Kim jong un ने संभाली गद्दी और Kim jong un बन गए सुप्रीम लीडर नॉर्थ कोरिया के। और अब 10 साल कंप्लीट हो चुके हैं Kim jong un के टेन्योर के भी। तो कम शब्दों में आप समझ सकते हैं कि Kim jong un के फादर और नॉर्थ कोरिया के जो डियर लीडर थे उनकी डेथ एनिवर्सरी है, इसलिए 11 साल के लिए पूरे मॉर्निंग फेज में जा रहा है, ऑलमोस्ट शोक मना रहा है पूरा नॉर्थ कोरिया। अब यहाँ पर आप कहोगे 11 दिन ही क्यों? 11 दिन इसलिए, देखो क्या होता है, हर साल 17 दिसंबर को जब इनकी डेथ एनिवर्सरी ऑब्जर्व करता है नॉर्थ कोरिया, तो 10 दिन के लिए ये रूल लागू हो जाता है। मगर इस बार ये रूल लागू हुआ है 11 दिन के लिए, क्योंकि इनकी 10th death anniversary है। तो ऐसा नहीं है कि नॉर्थ कोरिया के लोगों के लिए ये एक बहुत ही ज़्यादा नई चीज़ है कि हम हंस नहीं सकते, गा नहीं सकते, कोई शॉपिंग करने, ड्रिंक करने, सेलिब्रेट करने के लिए बाहर नहीं जा सकता। नॉर्थ कोरियंस ऑलमोस्ट हर साल ये करते हैं, बस इस साल एक दिन फालतू करना होगा। यहाँ पर आप पूछ सकते हैं कि अगर मान लो कोई आदमी ये रूल फॉलो नहीं करता तो क्या होगा। देखो, नॉर्थ कोरिया में इन दोनों लीडर्स की इज्जत करना ऑलमोस्ट कर्तव्य है हर नॉर्थ कोरियन का। अगर कोई भी नॉर्थ कोरियन इनकी इज्जत एक्सट्रीम फॉर्म में ना करता हुआ पाया गया और कहीं से भी सरकार की नज़रों में इन दोनों लीडर्स की उसने डिसरिस्पेक्ट करी है, तो सीधा उसको डाल देते हैं जेल में। और काफ़ी बार ऐसे लोग वापस फिर सोसाइटी में वापस नहीं आ पाते। इनको कहा जाता है नॉर्थ कोरिया में आइडियोलॉजिकल क्रिमिनल्स। और अगर आप सोच रहे हैं कि इस लॉ को, इस पूरे रूल को किस एक्सट्रीम फॉर्म में ये लोग फॉलो करते हैं, तो आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। इस तरीके से हर घर में नॉर्थ कोरिया के एज ए लॉ आपको दो पोर्ट्रेट्स मिलेगी, किम इल संग ये इटर्नल प्रेसिडेंट और डियर लीडर की। तो मतलब कि Kim jong un के दादा और इनके पिताजी की फोटो नॉर्थ कोरिया के हर घर में, रेलवे स्टेशन में, पब्लिकली हर जगह ये दोनों फोटोज आपको लगी हुई मिलेंगी। और कई बार ऐसे केसेस हुए हैं कि मान लो एक घर है, वहां पे आग लग गई, अनफॉर्चुनेट केस है, एक घर में आग लग जाती है। अब मदर जो है वहां पर वो ऑब्वियसली कोशिश यही करेगी कि जो उनके बच्चे हैं उनकी जान वो पहले बचाए।
मगर ऐसा करना भी अपराध है। यहाँ पर आप देख पाओगे ये 2020 का केस है। नॉर्थ कोरिया में एक घर में आग लगी, मदर ने यहाँ पर ऑब्वियसली कोशिश करी कि जो उनके बच्चे हैं उनको घर से बाहर निकाले, कैसे ना कैसे करके अपनी जान पर खेल के उन्होंने अपने बच्चों को बाहर निकाला जलते हुए घर से। मगर ऐसा करने के बावजूद उनको शाबाशी नहीं मिली, कोई ब्रेवरी अवार्ड नहीं मिला, उनको जेल में डाल दिया गया। उन पे आरोप ये था कि दो जो यहाँ पर पोर्ट्रेट्स लगी थी लीडर्स की, ये पोर्ट्रेट्स ये घर से बाहर नहीं निकाल के लाई, इस वजह से माना गया कि उन्होंने डिसरिस्पेक्ट किया है नॉर्थ कोरिया के लीडर्स को और she was imprisoned for a very long time. और इससे पहले आप अगर देखो तो कई केसेस हुए हैं जहां पर नॉर्थ कोरिया में अगर कोई आदमी अपनी जान पर खेलकर या फिर इवन अपनी जान गंवाकर ये जो दो पोर्ट्रेट्स हैं इनको बचा लेता है तो उसको डिक्लेयर किया जाता है एक हीरो, और उस सोसाइटी में, उस जो लोकेलिटी में जो स्कूल है या फिर कोई इंपॉर्टेंट अगर मान लो बिल्डिंग है, उस आदमी के नाम पर रख दी जाती है। फॉर एग्जाम्पल 2005 में ऐसा हुआ, बाढ़ आ गई थी, एक आदमी ने अपनी जान पर खेलकर दोनों जो पोर्ट्रेट्स हैं इनको बचाने की कोशिश करी, कोशिश में वो मारा गया। सरकार ने बाद में तालियां बजाई कि देखिए ये एग्जाम्पल सेट किया है इस आदमी ने पेट्रियोटिज्म का और यूनिटी का। फिर 2012 में भी एक और केस हुआ, एक स्कूल गर्ल थी चौदह साल की, प्रोपेगेंडा ऑब्वियसली दिमाग में बहुत ज़्यादा चला गया होगा, इस लड़की ने भी अपनी जान गंवा दी इन दो पोर्ट्रेट्स को बचाते हुए जाते। और द हिंदू ने भी इसको रिपोर्ट किया था, पूरी दुनिया शौक थी इस न्यूज़ से कि नॉर्थ कोरिया की सरकार ने बाद में इस लड़की की सराहना करी और इस लड़की की शान में जो लोकेलिटी का स्कूल था वो इस लड़की के नाम पर रख दिया गया। तो इन एग्जाम्पल से मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि नॉर्थ कोरिया में इन दो लीडर्स की जो इज्जत है कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और इससे आप समझ सकते हैं कि जो ये डेथ एनिवर्सरी ऑब्जर्व करने वाला है नॉर्थ कोरिया, ये कोई कैजुअल टाइम नहीं है, बहुत ही सीरियस टाइम है। अगर एक आदमी कहीं भी मुस्कुराता हुआ पाया गया तो सीधा उसको जेल हो सकती है। और इसलिए आपको याद होगा, अगर आपको याद नहीं है मैं आपको बता देता हूँ, 2011 में जब Kim jong un के पिताजी गुजरे थे हार्ट अटैक से, उस वक्त जिस तरीके से नॉर्थ कोरियंस रोए थे पूरी दुनिया शौक थी। तो यहाँ पर आप देख पाओगे इस तरीके से नॉर्थ कोरिया के आर्मी जनरल, इनके सोल्जर्स, ये सब रोए थे जब Kim jong un के पिता की मौत हुई थी। यहाँ पर आप देख पाओगे। और फिर जो आम जनता है उनका जो रोना निकला वो ये तो खैर फिर भी आर्मी के लोग हैं। आगे आप अगर देखोगे ये मजबूरी में ये लोग कर रहे हैं क्योंकि जो नहीं रोएगा सीधा जेल में जाएगा। और यहाँ पर आप देख पाओगे ये गवर्नमेंट ऑफिस है, यहाँ पर इस तरीके से फूट फूट के नॉर्थ कोरियंस रोए। तो आप समझ सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सफोकेटिंग होता होगा ऐसी सोसाइटी में जीना, यहाँ पर रहना, जहाँ पर लिटरली आपके इमोशंस पे, इवन कुछ हद तक मैं कहूँगा आपके थॉट्स पे गवर्नमेंट का इतना ज़्यादा कंट्रोल है। और बस थोड़ा सा आप अगर साउथ में जाओ नॉर्थ से तो साउथ कोरिया आ जाता है, वहाँ पर कंप्लीट फ्रीडम है, इंडिपेंडेंस है। इन लोगों को जेन्युइनली काफ़ी अजीब लगता होगा अपनी लाइफ के बारे में।
और फिर वैसे अगर हम बात करें in terms of overall progress, तो Kim jong un के जो पिछले 10 साल रहे हैं ये एब्सोल्युटली डिजास्ट्रस रहे हैं पूरे नॉर्थ कोरिया के लिए। मैं नहीं मानता कि नॉर्थ कोरिया के इतिहास में कोई भी लीडर आया होगा, I mean Kim jong un तीसरे सबसे ज़्यादा बदतर लीडर है नॉर्थ कोरिया के इतिहास के। और ये मैं कहूँगा कोई ज़्यादा बड़ी अकॉम्प्लिशमेंट है नहीं, क्योंकि नॉर्थ कोरिया की हिस्ट्री में गिनती के तीन ही लीडर रहे हैं। और Kim jong un की बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस का रीज़न यही है कि इन्होंने बहुत ही अजीब सी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ अपनाई है, लगातार न्यूक्लियर बॉम्ब के टेस्ट किए हैं। नॉर्थ कोरिया के ज़्यादातर जो न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट है आप देखोगे Kim jong un के अंडर ही हुए हैं और उस वजह से नॉर्थ कोरिया पे हैवी सैंक्शन लगे। और एक बार को तो रशिया और चाइना भी नॉर्थ कोरिया को नहीं बचा पाए वीटो पावर से। और नॉर्थ कोरिया पर जो यूएन के सैंक्शन लगाए गए हैं उसकी वजह से हम देख रहे हैं कि हर साल नॉर्थ कोरिया की जीडीपी या तो चार परसेंट या तो पाँच परसेंट श्रिंक कर रही है। और न्यूज़ आती है कि हज़ारों लाखों लोग या तो स्टार्व कर रहे हैं, खाने को उनके पास कुछ है नहीं, या फिर ऑलरेडी मर चुके हैं। हालांकि मैं ये कहूँगा कि Kim jong un ने कुछ लिबर्टी दी नॉर्थ कोरियंस को। For example Kim Jong Un के अंडर ही रूल पास किया गया कि नॉर्थ कोरियंस अब सेल फोन यूज़ कर सकते हैं, मगर उसमें भी आप अगर देखो तो विजिलेंस बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई है। उल्टा आप अगर देखो आज के समय ड्रोन्स के जरिए, टेक्नोलॉजी के जरिए नॉर्थ कोरिया की सरकार ने अपनी जो पकड़ है पूरी देश पर ये और ज़्यादा टाइट कर दी है। और जो इकोनॉमिक कंडीशन वाली बात है, इस बात को Kim jong un खुद एडमिट कर चुके हैं कि North Korea is facing its worst ever situation since its formation. तो अभी के लिए मैं यही कहूंगा कि ये ग्यारह दिन नॉर्थ कोरियंस के लिए काफी मुश्किल रहेंगे। उसके बाद इस देश के गरीब लोगों को उम्मीद यहाँ पर यही होगी कि साउथ कोरिया के साथ नॉर्थ कोरिया ऑफिशियली जो कोरियन वॉर है इसका अंत डिक्लेयर कर दे। सत्तर साल हो गए हैं, पीस डिक्लेयर यहाँ पर किया नहीं गया, तो ये मैं कहूँगा कुछ हद तक एक पॉजिटिव स्टेप हो सकता है। हालांकि ये कहना बहुत ही मुश्किल है कि नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में जो युद्ध विराम की रिसेंटली बात करी गई थी उसके बाद नॉर्थ कोरिया अपने कंट्री को ओपन कर देगा, इनका जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है ये लोग रोक देंगे, वो सब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है। नॉर्थ कोरिया के सैंक्शंस, एफ ए टी एफ के सैंक्शंस, यूएन के सैंक्शंस कहीं नहीं जाने वाले जब तक नॉर्थ कोरिया अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बंद नहीं करेगा। तो अभी भी यहाँ के लोग बस आप कह सकते हैं फंसे हुए हैं, ना जेन्युइनली हंस सकते हैं ना रो सकते हैं। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy के जो यूपीएससी कोर्सेज हैं इनमें एनुअल प्राइस हाइक आने वाला है, इनके प्राइसेस बढ़ने वाले हैं तेईस तारीख को। तो उससे पहले आप अगर चाहें तो ये कोर्सेज परचेज कर सकते हैं, नहीं तो उसके बाद there will be a price hike. Comment section में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy के यूनिक कॉम्बो कोर्सेज जिसके अंडर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं इन अ सिंगल परचेज। ये सारे कोर्सेज अलग अलग परचेज करोगे और Unacademy तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करने होंगे। तो अगर आप अभी एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है, तो जो चौबीस महीने का कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेज।
मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं you do not have to pay these prices. Simply code use करो PD10 और यहाँ पे आपको मिलेगा 10% डिस्काउंट। और अगर आप आजकल में ये कोर्स परचेज करते हैं तो 3 मंथ्स आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे इन योर सब्सक्रिप्शन। तो आपका जो टोटल यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेंथ होगी ये 24 महीने की नहीं होगी, ये होगी 27 महीने की। So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.